तो आज प्रस्ट नमबर 21 से शुरू करते हैं तो देखें प्रस्ट नमबर 21 में हैं 144 बॉल पेन के एक समुह में 20 बॉल पॉइंट खराब हैं और सेस अच्छे हैं आप वही पेन खरीदना चाहेंगे जो अच्छा हो परन्तु खराब पेन आप खरीदना नहीं चाहेंगे दुकानदार इन पेनों में से यादिख्षत एक पेन निकाल कर आपको देता है इसकी क्या प्राइक्था है कि आप वह पेन खरीदेंगे तो देखें कुल कितने पेन हैं 144 है न एक कुल पेन है इसमें से 20 बाल पेन खराब है ये खराब पेन ठीक न यह लिख लिया हमने जो सुचना दी गई है प्रस्ट में से उन में से लिख लिया अब प्रस्ट नमबर डाल लेते हैं प्रस्ट नमबर 21 तो इसमें लिखेंगे सभी संभव परिणामों की संख्या बराबर तो देखें कुल कितने पेन हैं 144 और प्रस्ट नमबर एक का मतलब 21 का पहला भाग है आप वह पेन खरीदेंगे मतलब अगर हम वह पेन खरीदेंगे तो मतलब वह पेन अच्छा होगा सही होगा तो 144 पेन में 20 पेन खराब हैं तो बचेंगे कितने 124 ये 124 पेन सही हैं तो हमको लिखेंगे यहां अनुकूल परिणामों की संख्या अनुकूल परिणामों की संख्या बराबर एक सो चोबिस और हम लिखेंगे पी हम वह पेन खरीदेंगे खरीदेंगे ठीक ना तो इसमें लिखेंगे फॉर्म्रा लिख लेंगे अनुकूल परिणामों की संख्या परिणामों की संख्या बटे सभी संभो परिणामों की संख्या ठीक ना तो अनुकूल परिणाम कितने हैं एक सो चोबिस बटे एक सो चोबालीस तो इसको काट लेते हैं चार के पॉणा से काट लेते हैं चार तियाई बार चार चंग चोबिस चार तियाई बार चार एक कम चार इस प्रकार आया 31 बटे 36 ठीक ना अब इसी के दुसरे भाग में लिखा है आप वह पेन नहीं खरी देंगे तो नहीं के लिए ये वाला सुत्र लिख लेते हैं पी ये पी मतलब वह पेन हम खरीदेंगे प्लस पी ये के उपर बार मतलब वह पेन नहीं खरीदेंगे तो हमने पहले बताया था इस ये सुत्र लगाएंगे अगर एक चीज़ी में देखे वह पेन हम खरीदने का दिया है और नहीं खरीदने का निकालना होगा तो हम सुत्र लगा लेते हैं तो P E 31 बटे 36 ठीना मतलब यह प्राइकता है जिसकी हम पेन खरीदने की और यह P E पेन नहीं खरीदने की प्राइकता यह रही बराबर एक होता है तो लिखेंगे P E बार बराबर 1 माइनस 31 बटे 36 इसको हल कर लेते हैं 36 एकम 36 बटे 31 माइनस 31 बटे 36 36 में 31 गया तो 5 बटे 36 तो इस प्रकार इसका अंसर आ गया और अगर हम इस प्रकार लिखना चाहेंगे तो देखिए इसका भी हम लिखके दिखाते हैं इसमें लिखेंगे अनुकूल परिणामों की संख्या तो अनुकूल परिणामों की संख्या बराबर देखे अनुकुल परणाम इसमें क्या है कि हमको वह पेन जो हम नहीं खरीद देंगे मतलब वो खराब पेन होने चाहिए तो इनमें कुल खराब पेनों की संख्या 20 है इसलिए यहाँ अनुकुल परणाम 20 हो जाएगा अब यहाँ लिखते हैं P हम वह पेन नहीं खरीदेंगे खरीदेंगे तो यह जाएगा 20 बटे 144 ठेक न तो इसको 4 खेपना सही काट लेपे हैं 4 पंचे 20 चार त्याहिए बार 4 चंग 24 यह आगया 5 बटे 36 देखे दोनों तरीकों से भी आंसर सही आगया तो इस प्रकार प्रस्ट नमबर 21 हो गया देखे अब प्रस्ट नमबर 23 देखते हैं इसमें लिखा है एक खेल में एक रुपे की सिक्कों को तीन बार उच्छाला जाता है प्रतेक बार का प्रणाम लिख लिया जाता है तीनो प्रणाम समान होने पर हनीव खेल जिट जाएगा आनिथा वो हार जाएगा हनीव के खेल में हार जाने की प्राहिक्ता ज्यात करना थेखना तो प्रस्ट नमबर 23 ठीक न तो देखिए अगर यदि एक सिक्के को तीन बार उच्छा लिए या तीन सिक्कों को एक बार उच्छा लिए ये दोनों कथन सेम ही है ठीक न तो देखते हैं पहले कितने आते हैं देखें माल लिया पहले सिक्के पर हेड हेड दुसरे पर और तिसरे पर भी हेड आ गया या तीनों पर टेल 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 आ गया ठीक ना या तो फिर देखे कितने प्रकार से बन सकता है head head tail head tail head tail head head ठीक ना फिर head tail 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 head और tail head tail ठीक ना तीस प्रकार देखी कितना आया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ है ना आठ प्रकार का रिजमेंट आया है तो हम लिखेंगे सभी संभो पेड़ामों की संख्या कितनी जाएगी आठ ठीक ना अब देखें इसमें लिखा है कि हनीब के खेल हार जाने की प्राइकता गियात कीजिए तो देखें हार एक अकब जब देखें जीतने वाला क्या है कि तीनों पर head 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 आये और तीनों पर tail tail मतलब तीनों पर एक जैसा है बाकि जो भी कुछ arrangement एक पर बनता है उस पर वो हार जाएगा मतलब देखेंगे यहाँ हार गया दो, तीन, चार, पांट, छे छे बार में ये हार गया और ये दो बार में ही केवल जीतेगा तो हमको यहाँ लिखना है हारने की प्राइकता ग्यात करनी है ठीक ना, तो हार जाएगा तो, हार ने का 6 हो गया, अनुकुल परणाम 6 हो गया, फिलिक ये, P हनीप, खेल, हार जाएगा, ठीक ना, ती जाएगा 6 बटे 8, दो तियां इचे, दो चोगे 8, इस प्रकार 3 बटे 4, इस प्रस्ण का हल हो गया, ठीक ना, प्रस नमबर 24 देखते हैं देखें, प्रस नमबर 24 में है, एक पासे को दो बार फेका जाता है, इसकी क्या प्राइकता है कि, 5 किसी भी बार में नहीं आएगा, 5 कम से कम एक बार आएगा देखे हैं संकेत भी दिया हुआ है एक पासे को दो बार फिकना या दो पासे को एक साथ फिकना एक ही प्रियोग माना जाता है ठीक ना चाहे एक पासे को दो बार फिक लिजे चाहे दो पासे अलग अलग एक अक बार फिक दीजे तो वही मतलब होता है इसका तो हम लिखते हैं यहाँ देखें कितना arrangement बनता है अगर दो पासे को फेका जाए तो देखें यह सब होता है सभी संभो परिनाम सभी संभो परिनाम ठीक न? तो देखें मान लिया पहले वाले पर एक आजाए और दूसरे वाले भी पासे पर एक आजाए ठीक न? इसी प्रकार पहले वाले पर एक रहें दूसरे वाले पर दो आजाए तो इस प्रकार यह arrangement बनता है पहले वाले पर एक दूसरे वाले पर पांच पहले वाले पर एक दूसरे वाले पर छे फिर दूसरे पहले वाले पर दो दूसरे वाले पर दो है न इस प्रकार यह हम लिख सकते हैं इस प्रकार है न दूसरे वाले पर दो दूसरे वाले पर दूसरे वाले पर छे तो पहले वाले पर दो अब फिर पहले वाले पर तीन दूसरे वाले पर एक तो इस प्रकार यह आरे यह हो गया अब यह पहले वाले पर चार दुसरे वाले पर एक पहले वाले पर पांच दुसरे वाले पर एक पांच दू पांच तीन पांच चार पांच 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 छे यहां एका छे एक, छे दो, छे तीन, छे चार, छे पांच, और छे छे, ठीक ना रहते हैं इस प्रकार अगर गिने तो कुल 36 संभो परणाम आते हैं लिखेंगे सभी संभो परणिनामों की संख्या बराबर यह कितना है, 6 गुड़े, 6 बराबर, 36, ठीना, 6 इधर से, 6 इधर से, 36 हो गए अब देखें, पहले वाले भाग में क्या लिखा है, 5 किसी भी बार ना आए तो देखें, 5 किसी भी बार में ना आए, तो देखें, क्या-क्या है, कौन-कौन सा है देखें, अगर हम इसको छोड़ दें, देखें, इसमें एक बार 5 आया है, इसमें भी एक बार 5 आया है, इसमें भी आया है, इसमें भी आया है, इसमें दोनों बार आया है, तो एक बार भी नहीं आया है, तो दोनों बार आया है, तो उसको भी गिंती, यह सब, हम अगर इसक जिसमें पांच आया है उसको अगर हम हटा दें तो जो बचेगा उसमें पांच नहीं आया है तो ठीक ना तो कुल कितना जगा छे साथ आठ नो दस ग्यारा ठीक ना कुल ग्यारा हटा देते हैं तो छतिर अनुकूल परिणामों की संख्या बराभर कितना जगा छतिस माइनस बारा नहीं लेगा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा ठीक ना यह ग्यारा हुगा यहां ग्यारा लगेगा तो यह पांच आ जाएगा ठीक ना छे में से एक ग्या पांच तो यह जाएगा पचीस ठीक ना तो अब लिखते हम पी पांच एक बार भी एक बार भी नहीं आना तो लिखेंगे अनुकूल परिणामों की संख्या बटे सभी संभव परिणामों की संख्या ठीक ना तो यह जाएगा पचीस माइनस छत पचीस बटे छत तेस तो यह हो गया इसका दूसरा भाग में क्या लिखा है कि पांच कम से कम एक बार में आना चाहिए तो पांच कम से कम वाले में देखें अनुकूल परिणामों की संख्या बराबर देखें ये जो हमने 11 हटाए थे उनमें कम से कम 5 या दोनों बार में 5 तो आया हुआ है तो कितनी बार थे ये? ये 11 है तो लिखेंगे P 5 कम से कम एक बार आना तो कितनी ग्यारा बटे 36 तो इस प्रकार परस्ट नमर 24 के दोनों भाग हो गए